हम आम आदमी फैमिली वाले सोना यानी gold क्यों खरीदते हैं? हमारी परिवार के कोई आपदा में, विपदा में ये सोना काम पे आए तो इसीलिए हम सोना खरीदते हैं। जैसे परिवार में किसी की गंभीर से गंभीर बीमारी या बिजनेस या नौकरी बंद हो जाना, इस विपदा में हम सोना यानी gold को बेच के इस सिचुएशन से, विपदा से लड़ पाए। ठीक उसी तरह दुनिया के सारे देश के सेंट्रल बैंक सोना को यानी gold को खरीद के जमा करके रखती है, रिजर्व करके रखती है, क्योंकि देश के ऊपर कोई खतरे में, कोई विपदा में इस सोने को, इस सोने को बेच के देश उसी विपदा से लड़ पाए। इसी दिशा में भारत भी सोना यानी gold और डॉलर को रिजर्व करके रखती है। कोरोना वायरस जैसे आपदा में चाइना और पाकिस्तान से लड़ने के लिए और कई तरीके के प्राकृतिक दुर्योग से बचने के लिए सोना यानी gold को खरीद के जमा करके यानी रिजर्व करके रखती है। वर्ल्ड gold काउंसिल के मुताबिक भारत के रिजर्व बैंक के पास ऑल टाइम हाई gold यानी सोना मौजूद है। मतलब अभी के टाइम रिजर्व बैंक के पास जितना सोना मौजूद है, इतिहास में कभी भी उतना सोना रिजर्व बैंक के पास यानी सरकार के पास मौजूद नहीं था। लगभग 817 मीट्रिक टन gold यानी सोना मौजूद है भारत सरकार के पास, हमारी रिजर्व बैंक के पास। पहले कभी भी इतना सोना हमारी रिजर्व बैंक के पास मौजूद नहीं था। सोना जमा करने के लिस्ट में, रिजर्व करने के लिस्ट में भारत आज नब्बे नंबर पे आ गए है। अभी के टाइम सोना यानी gold सिर्फ भारत खरीद रहा है ऐसा नहीं है। भारत के साथ साथ तुर्की, कजाकिस्तान, चाइना जैसे देश सोना खरीद रहा है। और जिस देश को पैसे की जरूरत पड़ रही है वो देश सोना बेच रही है। जब हमें जरूरत पड़ेगी, जब सरकार को जरूरत पड़ेगी, तब सरकार इस सोने को बेचने लगेगी। सोना यानी gold एक संपत्ति की तरह होती है। जितना टाइम ये आपके पास रहेगी, सोना यानी gold की कीमत उतना ही बढ़ते जाएगी। सोना यानी gold मौजूद करने के मामले में अमेरिका सबसे ऊपर है। अमेरिका के पास 8000 टन या उससे भी ज़्यादा सोना यानी gold मौजूद है। किसी भी सरकार के पास, किसी भी देश के पास जितना सोना यानी gold forex reserve यानी विदेशी करेंसी जितना मौजूद होगा उतना उस देश के लिए अच्छा है। ऐसे जानने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब our channel.